यह स्टुडेंट्स एक प्रावलम है काइनेमाटिक से तुर टू टाउन्स ए और बी यह दो टाउन्स में यहां पर ए लिख देता हूं यहां पर बी और यह कनेक्टेडे एक रिगूलर बस सर्विस है और बस हर 80 मिनिट्स में दोनों स्टेशन से दूसरी साइटी की और जा र तो यह एक बस है यहां पर और बस क्रॉस कर चुका होगा और यहां पर यह साइकलिस्ट जो ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर पर जा रहा है और वो देखता है कि यह जो बस हर 18 मिनिट्स में उसको क्रॉस करता है और और आपूसिट डिरेक्शन में 6 मिनिट्स वह सेपरेट ड्रॉ करेंगे अभी इस बस का जो टाइम पिरेड है वो मिनिट्स में कितना है और जो स्पीड है यह भी कैलकुरेट करना है तो इन टाइट के प्रॉब्लम्स के लिए हम लोग रिलेटिव वेलासिटी का यूज करेंगे क्योंकि रिलेटिव वेलासिटी से अगर आप इस को सॉल करेंगे तो काफी सिंपल हो जाएगा और रिलेटिव वेलासिटी हम इसलिए यूज करेंगे कि यहां पे जो बस का स्पीड है वो साइकलिस्ट फ्रेम आफ रफरेंस से एक्स्प्रेंड किया गया है इसलिए हम वो चूज करेंगे तो पहला तो हम लोग क्या करेंगे कि ग्राउन फ्रेम आफ रफरेंस से इसको जरा सॉल करते हैं तो इसके लिए एक बेसिक कंसेट यह है समझना कि कुछ फिजिकल कॉंटिटी होते हैं जो फ्रेम आफ रफरेंस पर डिपेंड नहीं होती है इस बात को समझने के लिए तोड़ा समय एक एक्जाम्पल लेता हू कि मान लो एक ट्रेन है यहाँ पे और यह ट्रेन यहाँ से जा रहा है कुछ वेलास्टी भी पे और एक आदमी है यहाँ पे और एक बकसा यहाँ पे रखा हुआ है और इसके बीच में कुछ डिस्टेंस है लेट से डी तो ट्रेन फ्रेम आफ रफरेंस में यह जो बकसा है उ इसका मतलब है कि जो डिस्टेंस है इस इंडिपेंडेंट आफ रेम उपरेंस इस प्रॉब्लम को सॉल करने के लिए तो अगर मैं ग्राउंड फ्रेम अब रफरेंस में इन दोनों बसस को देखो तो इनके बीच में कुछ डिस्टेंस रहेगा उस डिस्टेंस को मैं ले लेता ह रही है तो मैं लिकूंगा वेलास्टी इक्वल तु डिस्टेंस एपान टाइम टो टी मिनिट्स है हर टी मिनिट्स में बस जा रही है तो मेरा पहला एक्वेशन होगा D इकोल टो V इंटो T तो फॉर्स्ट इक्वेशन अभी हम साइक्लिस फ्रेम अवर रफरेंस में आ जाते मैं कहूंगा कि वेलास्टी अप्स असीन बाइप्ट इस इक्वल तु वेलास्टी अप्स माइनस वेलास्टी अप्स जो है 20 किलोमेटर पर आवार ऑर दोनों सेम डिरेक्शन में इसलिए दोनों पॉस्टिव और इस फ्रेम अफ रेम उफरेंस में जो इस दिस्टेंस होगा दोनों बसस की बीच में बले ही मैं साइक्लिंग कर रहा हूं बट दोनों बसस की बीच में जो इस्टेंस रहेगा मैं सेम ही इस्टेंस देखूंगा जो है डी सो रेटेंस वेलाउसिटी इकल टुट इस अपॉन टाइम अभी कॉन से टाइप अस सीन बाइद साइक्लिस्ट जो मैं यहां पर आवर्स में कंवर्ट कर देता हूं साथ मैं पर इसको सीक्वेशन नमबर टू ले दिता हूं अभी दूसरे वाले केस में आप देखोगे कि बस उल्टा डाइरेक्शन से आ रही है तो cyclist ये रहा और ये bus रहा और ये bus इसको cross कर रहा है और ये दोनों distance के बीच में तो distance है, वो same रहेगा, वो है D तो अभी ये कितने minute में cross कर रहा है उसको, 6 minute में तो हम लिखते हैं यहाँ पे velocity of the bus as seen by the cyclist और convenience के लिए में इस direction को positive ले लेता हूँ so that I can write here, it's velocity of the bus minus velocity of the cyclist velocity of the bus, ऐसा positive लिए गया है, जो है V minus of minus, क्योंकि ये direction का sign convention लेना important है अगर ये positive है तो है ये negative है, तो है minus of minus 20 that is equal to distance, as seen by the cyclist, same in every frame of reference divided by the time between the buses as seen by the cyclist, जो है 6 divided by 60 hours that means D equal to V plus 20 into 6 by 60, और मेरा ही strong opinion है कि calculations को आप हमेशा end में रखे, उसको पहले करने की जुरोत नहीं है येनि don't try to divide that 18 and 16 and all that, अभी first equation और second equation तो equal है तो अगर ये दोनों equal है तो में लिकूंगा V minus 20 into 18 by 60, that is equal to V plus 20 into 6 divided by 60, 6 directly cancel होता है 60 और ये 3 होगा, ये है 3 V minus 60 equal to V plus 20, that means 2 V equal to 80, तो V equal to 40 meter per second, तो velocity of the bus जो apply कर रहा है, जो constant है, वो है 40 meter per second, और इसको अगर हम time में substitute करेंगे, in fact, शायद यहाँ पर D calculate करना पड़ेगा, यानि इसको second equation में डाल दो, so put this in second equation, ये डालने से आपको D मिलेगा, और उसको आप वापस इस equation में डाल दो, तो आपको time मिलेगा, और ये time मिलेगा आपको इस तरह से 9 minutes, okay, so that's the answer, so hope that this discussion has answered your question, thank you so much for watching.